हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, झारखंड की खबरों से अपडेट होने का। तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। सरहुल पूजा के बाद पहान की भविष्यवाणी, राज्य में इस वर्ष होगी अच्छी बारिश। रांची के मोरहाबादी स्थित हातमा सरना स्थल सहित शहर के अखड़ा और अन्य सरना स्थलों पर परंपरागत रीति रिवाज से सरहुल की पूजा की गई। मुख्य पहान जगलाल ने विधि विधान के साथ सरहुल की पूजा की। पूजा संपन्न होने के बाद मुख्य पहान ने घड़े में रखे पानी की दिशा देखकर भविष्यवाणी की है कि इस बार झारखंड में मानसून सामान्य रहेगा। झारखंड के हर क्षेत्र में अच्छी बारिश होगी, किसानों को खेती में दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके बाद रांची के विभिन्न अखड़ा और सरना स्थलों से सरहुल पर्व को लेकर भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। झारखंड के विभिन्न ईदगाहों में अदा की गई ईद की नमाज, लोगों ने एक दूसरे को गले लगाकर दी बधाई। देश भर में गुरुवार को ईद उल फितर का त्यौहार बड़े ही उल्लास के साथ मनाया गया। झारखंड की राजधानी रांची में भी ईद का पर्व बड़े ही धूमधाम से मनाया गया। ईद का पर्व खुशियों और भाईचारे का त्यौहार है। राजधानी रांची के प्रमुख ईदगाहों में ईद की नमाज अदा की गई। शहर के विभिन्न स्थानों पर ईद की नमाज पढ़ने के बाद मुसलमान भाई एक दूसरे को गले लगाए। उन्होंने कहा है कि 30 दिनों तक रोजा रखने के बाद पाक महीने रमजान की समाप्ति ईद के साथ होती है। आज का दिन हमारे लिए बेहद ही खास होता है। अमीरी और गरीबी के फासले खत्म होते हैं। अमन, चैन व शांति बनी रही, इसकी दुआ मांगी जाती है। बता दें कि आज के दिन तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं। वहीं ईद पर्व पर झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन एवं मुख्यमंत्री चंपई सोरेन सहित कई गण्यमान्य लोगों ने रांची वासियों सहित पूरे झारखंड वासियों को ईद की शुभकामनाएं दी हैं। झारखंड में 15 दिन के मौसम का पूर्वानुमान, जाने कब होगी बारिश, कितना रहेगा तापमान। झारखंड के लिए 15 दिन के मौसम का पूर्वानुमान भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी के रांची स्थित मौसम केंद्र ने जारी किया है। इसमें बताया गया है कि आज 12 अप्रैल से 18 अप्रैल के बीच गरज चमक के साथ बारिश होगी। वज्रपात होने का भी अनुमान है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने मीडिया को बताया है कि पहले सप्ताह 12 से 18 अप्रैल के बीच शुरुआती 3 दिनों में थोड़ी बहुत वर्षा होगी, वज्रपात होंगे, लेकिन इसके बाद मौसम शुष्क रहेगा। इस दौरान सामान्य से कम बारिश होने का अनुमान है। उन्होंने बताया कि दूसरे सप्ताह यानी 19 से 25 अप्रैल के बीच भी झारखंड में सामान्य से कम बारिश होगी, ऐसा अनुमान है। मौसम केंद्र के प्रमुख ने बताया है कि 12 से 18 अप्रैल के बीच अधिकतम तापमान सामान्य या सामान्य से कम रहने का अनुमान है। जैसे जैसे सप्ताह आगे बढ़ेगा गर्मी भी बढ़ती जाएगी। इस सप्ताह झारखंड का अधिकतम तापमान 27 डिग्री से 40 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रहने का अनुमान है। इसके अगले सप्ताह यानी 19 से 25 अप्रैल के बीच अधिकतम तापमान सामान्य से कम या सामान्य रहने का अनुमान है। साथ ही उन्होंने कहा है कि झारखंड के जो है ज़्यादातर हिस्सों में अधिकतम तापमान 29 से 42 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रहने का अनुमान है।
झारखंड की इन चार सीटों पर अपने पत्ते कब खोलेगी कांग्रेस? इस हॉट सीट पर सियासी हलचल सबसे तेज। झारखंड में अपने कोटे के शेष बचे चार सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कांग्रेस पार्टी शनिवार तक कर सकती है। कांग्रेस पहले ही खूंटी, लोहरदगा और हजारीबाग से उम्मीदवारों के नाम की घोषणा कर चुकी है। इसके अलावा चार और सीटों क्रमशः धनबाद, चतरा, रांची और गोड्डा से उम्मीदवारों के नामों की घोषणा होनी है और माना जा रहा है कि पार्टी शनिवार की शाम तक उम्मीदवारों के जो है नामों की घोषणा कर सकती है। इसके लिए पहले से ही पूरी तैयारी की जा चुकी है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष लेकर तमाम सीनियर नेताओं से उनका जो पक्ष केंद्रीय चुनाव समिति ने ले लिया है। इन्हीं बातों के आधार पर कांग्रेस अपने उम्मीदवारों के नाम पर मुहर लगाएगी। झारखंड से सात सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही कांग्रेस को एक सीट राजद से साझा करने की नौबत भी आ रही है। इसके अनुसार चतरा सीट पर राजद और कांग्रेस अपनी अपनी दावेदारी के हिसाब से उम्मीदवार उतारेगी। हालांकि हाल के कुछ मामलों से ऐसा प्रतीत हो रहा है कि राजद अपनी दावेदारी छोड़ दे। ऐसे में राजद का उम्मीदवार बिना जो है सिंबल के मैदान में उतर सकता है। कांग्रेस की ओर से सीनियर नेता जो है अरुण सिंह और पूर्व विधायक त्रिपाठी का नाम चल रहा है। मुख्यमंत्री से युवा रांची महानगर Ramnavmi पूजा समिति के प्रतिनिधिमंडल ने की मुलाकात। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से गुरुवार को युवा रांची महानगर Ramnavmi पूजा समिति युवा महावीर मंडल रांची के प्रतिनिधिमंडल ने मोरहाबादी स्थित उनके आवास पर मुलाकात की। प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व समिति के अध्यक्ष नंदकिशोर सिंह जो है चंदेल कर रहे थे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से मुलाकात के बाद उन्होंने पत्रकारों को बताया है कि सीएम को Ramnavmi पर युवा रांची महानगर Ramnavmi पूजा समिति ने जो अल्बर्ट एक्का चौक के समीप बनाए जा रहे सेवा शिविर में बतौर मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होने का न्यौता दिया है। साथ ही Ramnavmi की तैयारी के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा की। शिविर के माध्यम से समिति Ramnavmi में शामिल होने वाली सभी शोभा यात्रा का स्वागत करेगा। इसके साथ ही समिति के सदस्य भक्तों का स्वागत चुनरी, गमछा, माला, अंगवस्त्र, गुड़, चना और मिनरल वाटर वितरित कर करेंगे। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम में बाइक से अंठानवे हजार चार सौ साठ रुपये जब्त। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर गाड़ियों की जांच की जा रही है। खासकर बॉर्डर इलाकों में पुलिस की पैनी नजर है। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम के गुड़ा बांदा ओडिशा बॉर्डर के चेक नाका पर पुलिस ने वाहन जांच के क्रम में बाइक से अंठानवे हजार चार सौ साठ रुपये जब्त किए। ये कैश बहरागोड़ा की हेमंत कुमार सेठी के हैं। हेमंत कोई वैध दस्तावेज नहीं दे सके। पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है। पूर्वी सिंहभूम जिले के गुड़ाबांध थाना क्षेत्र के जो है चुबासोल में पुलिस ने गुरुवार को अंठानवे हजार चार सौ साठ रुपये जब्त किए। लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर बाइक चेकिंग के दौरान पुलिस को ये रकम बरामद हुई है। बताया जा रहा है कि मोटरसाइकिल दो युवक जो है बहरागोड़ा से ओडिशा जा रहे थे। इसी दौरान इनके वाहनों की जांच की गई। इस दौरान इनकी बाइक से पुलिस ने तलाशी के दौरान अंठानवे हजार चार सौ साठ रुपए कैश जब्त किए। युवक की पहचान बहरागोड़ा क्षेत्र के हेमंत कुमार सेठी के रूप में हुई है। पूछताछ के दौरान युवक ने बरामद रकम के संबंध में सटीक जानकारी नहीं दी।
रांची में लहराए गए फिलिस्तीन के झंडे, पुलिस कर रही जांच। गुरुवार को कई धर्मों का सामाजिक समारोह रांची की सड़कों पर हो रहा था। कहीं ईद मिल रही थी, कहीं सरहुल के गुलाल उड़ रहे थे, तो कहीं नवरात्र का उपवास हो रहा था। इसी बीच कुछ असामाजिक तत्वों ने कुछ ऐसा किया जिससे पुलिस प्रशासन के कान खड़े हो गए। कुछ युवक हरमू बाईपास रोड स्थित खाटू श्याम मंदिर के पास जो फिलिस्तीन का झंडा हाथों में लेकर खड़े दिखे। इसकी सूचना मिलने के बाद पुलिस इसकी जांच कर रही है। सुखदेव नगर थाना प्रभारी ने बताया है कि मामले की जानकारी मिली है, जिसके बाद जांच की जा रही है। आसपास के सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जा रहा है। इसके बाद जो है प्राथमिकी दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। झारखंड में नक्सली दंपति समेत भाकपा माओवादी के पंद्रह सदस्यों का चाईबासा में सरेंडर। झारखंड में दशकों तक आतंक मचाने वाले नक्सलियों की कमर धीरे धीरे टूटती जा रही है। कोल्हान और सारंडा के भीड़ों में आतंक मचाने वाले भाकपा माओवादी के पंद्रह नक्सलियों ने सरेंडर कर दिया है। पश्चिमी सिंहभूम के जिला मुख्यालय चाईबासा में गुरुवार ग्यारह अप्रैल को सभी ने सीआरपीएफ एवं झारखंड पुलिस के अधिकारियों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया है। सुरक्षा बलों के सामने हथियार डालने वाले जो है पंद्रह नक्सलियों में सात की उम्र तीस साल से कम है, एक नाबालिग है और तीन की उम्र महज उन्नीस साल है। एक नक्सली की उम्र 50 साल है। पुलिस एवं सुरक्षा बलों का कहना है कि भाकपा माओवादी संगठन के आंतरिक शोषण, भयादोहन एवं जो पुलिस की लगातार बढ़ती दबिश की वजह से कई नक्सली मुख्य धारा में शामिल हो रहे हैं। नक्सलियों ने झारखंड पुलिस एवं केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के समक्ष सामूहिक रूप से सरेंडर किया है। गिरिडीह के पचम्बा में नाबालिग से दुष्कर्म मामला दर्ज। गिरिडीह के पचम्बा थाना क्षेत्र में नाबालिग के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है। पीड़िता के फर्द बयान पर पचम्बा थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की जांच में जुट गई है। घटना बुधवार रात की है। इस मामले में स्कूल शिक्षक से पुलिस की पूछताछ की बात सामने आई है। घटना बुधवार रात की बताई जा रही है। महेंद्र सिंह धोनी के पूर्व बिजनेस पार्टनर मिहिर दिवाकर को पुलिस ने किया गिरफ्तार। धोखाधड़ी मामले में भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के पूर्व बिजनेस पार्टनर मिहिर दिवाकर को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने नोएडा से धोनी के पूर्व बिजनेस पार्टनर मिहिर दिवाकर को गुरुवार को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि धोनी ने दिवाकर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद पुलिस ने यह कार्रवाई की है। भारतीय दंड संहिता धारा 406, 420, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर और 120 बी के तहत मिहिर दिवाकर पर कार्रवाई की गई है। 15 करोड़ की धोखाधड़ी को लेकर एम एस धोनी ने मिहिर दिवाकर के खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज कराया था। मिहिर दिवाकर और उनकी पत्नी सोमिया दास की कंपनी जो है अर्का स्पोर्ट्स मैनेजमेंट के खिलाफ धोनी ने रांची कोर्ट में केस दर्ज कराया है। बता दें कि अपने बिजनेस पार्टनर मिहिर दिवाकर पर एम एस धोनी ने धोखाधड़ी का आरोप लगाया था। धोनी ने मिहिर के खिलाफ केस दर्ज कराते हुए बताया था कि दिवाकर ने जयपुर में उनके यानी धोनी के नाम पर क्रिकेट एकेडमी खोलने को लेकर समझौता किया था। हालांकि मिहिर दिवाकर और सोमिया दास की कंपनी जो Arka sports management private limited के साथ धोनी ने 15 अगस्त दो इक्कीस को ही अपने सभी संबंध खत्म कर लिए थे। इसके बावजूद मिहिर ने धोनी के नाम का इस्तेमाल किया, जिसमें धोनी के साथ 15 करोड़ से अधिक की कथित रूप से धोखाधड़ी की गई है। झामुमो को जीत मिलेगी हार, नतीजे से तय होगा सीएम चंपाई सोरेन का राजनीतिक भविष्य। लोकसभा चुनाव 2024 न सिर्फ सत्तारूढ़ एनडीए के लिए खास होने वाला है, बल्कि अगर झारखंड के लिहाज से कहें तो यह चुनाव राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन के लिए किसी अग्नि परीक्षा से कम नहीं है। पॉलिटिकल करियर के हिसाब से मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन के लिए लोकसभा चुनाव का नतीजा कितना अहम होगा, इस सवाल पर भाजपा विधायक दल के नेता और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अमर बावरी कहते हैं कि सीएम को सीएम मान कौन रहा है, अपनी योग्यता और क्षमता से चंपाई सोरेन मुख्यमंत्री बने रह पाएंगे, इसकी संभावना बेहद कम है। झामुमो के अंदर ही टाइगर को पालतू टाइगर बनाने की बात कहते हुए अमर बावरी ने कहा है कि जिस तरीके से घरेलू महिला को आगे किया जा रहा है, उसमें साफ हो गया है कि लोकसभा चुनाव के नतीजे नहीं बल्कि सोरेन परिवार का आशीर्वाद से ही सीएम बने रह सकते हैं। जेल में जो फैसला होगा वही फाइनल होगा। राज्य के वरिष्ठ कांग्रेस नेता और प्रदेश प्रवक्ता जगदीश साहू ने कहा है कि भाजपा के आरोपों पर कोई ध्यान देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुख्यमंत्री के रूप में चंपई सोरेन अपनी जो है जिम्मेदारियों का बखूबी निर्वहन कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री के रूप में सीएम पर लोकसभा चुनाव को लेकर जिम्मेदारियां हैं और उसे वह बखूबी निभा रहे हैं। एमजीएम अस्पताल की बड़ी लापरवाही, सौगरी में रखे शव को चूहों ने कुतरा, परिजनों का आरोप फ्रीजर नहीं बाहर रखा बॉडी। कोल्हान के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल में आए दिन मैनेजमेंट की कमियां सामने आती रहती है। ताजा मामला अस्पताल के शवगृह का है, जहां चूहों ने एक शव को कुतर डाला। इस दौरान परिजनों ने अस्पताल परिसर में हंगामा करने की कोशिश की, पर मामले को दबाने के लिए परिजनों को समझा बुझाकर घर भेज दिया गया। जानकारी के अनुसार जो है मानगो दाई गुट्टू कृष्णा रोड के रहने वाले 45 वर्षीय श्याम सिंह को परिजनों ने सिर में दर्द की शिकायत के बाद बुधवार को एमजीएम अस्पताल में भर्ती कराया था, जहां इलाज के थोड़ी देर बाद ही श्याम ने दम तोड़ दिया था। परिजनों ने श्याम की मौत के बाद शव को अस्पताल के शवगृह में रख दिया। फ्रीजर खाली नहीं होने के कारण शव को बाहर ही रख दिया गया था। गुरुवार को जब वे शव लेने पहुंचे तो पाया कि शव को चूहों ने कुतर दिया है। चूहों ने शव के बाएं पैर की उंगलियां और हाइड्रोसिल के मांस को खाया है। इधर सूचना पाकर अस्पताल अधीक्षक रविंद्र कुमार भी मौके पर पहुंचे और परिजनों को समझा बुझाकर घर भेज दिया। अस्पताल के शवगृह में कुल 12 डीप फ्रीजर हैं, जिसमें से 7 फ्रीजर खराब पड़े हुए हैं। वहीं 5 फ्रीजर में से 4 में शव रखे हुए थे। झारखंड में फिर नक्सलियों की साजिश नाकाम, रांची के तमाड़ से 8 किलो का आईडी बम बरामद। झारखंड में एक बार फिर नक्सलियों की साजिश नाकाम हो गई है। सशस्त्र सीमा बल ने सर्च ऑपरेशन के दौरान रांची जिले के तमाड़ इलाके से 8 किलो का आईडी बम बरामद किया है। झारखंड जगुआर की टीम ने सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचकर बम को डिस्फ्यूज कर दिया। लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से नक्सलियों ने यह साजिश रची थी, लेकिन सर्च ऑपरेशन चलाकर तत्परता दिखाते हुए सुरक्षा बलों ने उनकी साजिश नाकाम कर दी। झारखंड के रांची जिले के तमाड़ थाना क्षेत्र के मोनोगोरा जो आकार कोला मार्ग पर एक पुलिया से पुलिस ने आईडी बम बरामद किया है। पुलिस सर्च ऑपरेशन चला रही थी। इसी क्रम में आठ किलोग्राम का आईडी बम बरामद किया गया है। बम को जो है प्रेशर कुकर में बंद कर पुलिया के नीचे रखा गया था। बताया जा रहा है कि पुलिस को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से आईडी बम पुलिया के नीचे रखा गया था, लेकिन पुलिस ने उनके मंसूबों को नाकाम कर दिया है। गिरिडीह जिले में उल्लास के साथ मनाई गई ईद। गिरिडीह में गुरुवार को ईद उल्लास के साथ मनाई गई। गिरिडीह शहर व ग्रामीण क्षेत्र के मुस्लिम बहुल इलाकों में सुबह से ही ईद की धूम रही। मुस्लिम समाज के बच्चे, युवा व बुजुर्गों ने मस्जिदों में, ईदगाहों में सुबह से ईद की नमाज अदा कर अल्लाह से सलामती की दुआ मांगी। लोगों ने एक दूसरे से गले मिलकर ईद की मुबारकबाद दी। इसके बाद घरों में मीठी सेवइयों और पकवानों का दौर चला। त्योहारों को लेकर बच्चों की खुशी देखते ही बन रही थी। गांव प्रखंड के ईदगाहों व मस्जिदों में हजारों लोगों ने नमाज अदा की। सुबह से मुस्लिम समुदाय के बच्चे, बूढ़े, युवा सभी नहा धोकर व नए कपड़े पहनकर ईदगाह व मस्जिद पहुंचे और नमाज अदा कर दुआ मांगी। जमशेदपुर में तेज रफ्तार कार ने सड़क पार कर रहे भाई बहन को मारी टक्कर, कार सवार युवकों की हुई जमकर पिटाई। जमशेदपुर शहर में रफ्तार का कहर देखने को मिला है, जहां गोलमुरी थाना अंतर्गत स्लैग रोड में तेज रफ्तार कार ने सड़क पार कर रहे भाई बहन को चपेट में ले लिया, जिसमें दोनों कार के बोनट में जा गिरे और इस दौरान कार दोनों बच्चों को कुछ दूर तक घसीटता रहा। इसी बीच राहगीरों द्वारा पीछा करता देख चालक कार रोककर मौके से फरार हो गया, जबकि उसमें सवार तीन युवक स्थानीय लोग के हत्थे चढ़ गए, जिसके बाद स्थानीय लोगों का आक्रोश देखने को मिला, जहां लोगों ने उनकी जमकर पिटाई करते हुए बंधक बना लिया। वही आक्रोशित लोगों ने कार में भी जो है जमकर तोड़फोड़ किया। इधर घायल बच्ची जो है काव्या और उसके भाई राजीव कुमार को इलाज के लिए आनन फानन में अस्पताल ले जाया गया। वही सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस दल बल के साथ पहुंची। आक्रोशित लोगों के बीच से तीनों युवकों को हिरासत में लिया गया। कार को जब्त कर थाने ले जाया गया। स्थानीय लोगों का आरोप था कि चारों युवक नशे के हालत में काफी तेज रफ्तार में जो है कार चला रहे थे। इसी दौरान दो बच्चों को अपनी चपेट में ले लिया। सरहुल पारंपरिक सौहार्द, हर्षोल्लास और सुख समृद्धि का त्यौहार। संजय सेठ। रांची के सांसद संजय सेठ ने रांची के विभिन्न इलाकों में आयोजित सरहुल महोत्सव में गुरुवार को शामिल हुए। इस दौरान सरना स्थल में पूजा अर्चना कर लोगों को सरहुल की शुभकामनाएं दी। मौके पर सांसद संजय सेठ ने कहा है कि सरहुल प्रकृति के प्रति अनोखा प्रेम का पर्व है। आदिवासी भैया बहन सरहुल को पारंपरिक सौहार्द, हर्षोल्लास और सुख समृद्धि के लिए मनाते हैं। उन्होंने कहा कि जो समाज अपनी रीति रिवाज, खान पान को भूल गया, वह समाज कभी आगे नहीं बढ़ सकता। हमें अपने आने वाली पीढ़ी को भी अपने पर्व और त्यौहार में शामिल कर पर्व की महत्ता को बताने की जरूरत है, ताकि आने वाली पीढ़ी भी अपनी परंपरा को आगे बढ़ा सके। आदिवासी समाज प्रकृति की पूजा करते हैं, इससे जो है जनजातियों का प्राकृतिक से लगाव दिखता है।
इस माह जारी हो सकता है झारखंड बोर्ड दसवीं का रिजल्ट। झारखंड बोर्ड कक्षा दसवीं के लाखों छात्रों के रिजल्ट का इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है। बोर्ड के विश्वसनीय सूत्रों की माने तो अप्रैल के अंतिम सप्ताह तक रिजल्ट की घोषणा की जा सकती है। हालांकि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने रिजल्ट की तारीख व समय को लेकर कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। रिजल्ट जारी होते ही official website jag dot jharkhand dot G O V dot I N पर उपलब्ध करवा दिया जाएगा। छात्र अपने रोल नंबर व जन्म तिथि के जरिए अपना परिणाम चेक कर सकते हैं। बता दें कि जो है कक्षा दसवीं का रिजल्ट जारी करने के साथ टॉपर्स की लिस्ट भी जारी करता है। यहाँ टॉपर्स को राज्य के शिक्षा मंत्री की ओर से सम्मानित व पुरस्कार भी जो है दिया जाता है। जमीन घोटाले के आरोपी सद्दाम हुसैन का बड़ा कबूलनामा, चार दीवारी को लेकर कर दिया ऐसा खुलासा। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जुड़ी बरियातू की आठ दशमलव आठ छह एकड़ जमीन हड़पने की कोशिश मामले में गिरफ्तार बरियातू के सद्दाम हुसैन से ED ने लगातार तीसरे दिन भी रिमांड पर लंबी पूछताछ की। शुक्रवार को सद्दाम हुसैन की रिमांड अवधि समाप्त हो जाएगी। रिमांड पर सद्दाम ने यह स्वीकारा है कि बरियातू फायरिंग रेंज के पास की जमीन की उसने फर्जी डीड बनाई है और उस जमीन की चार दीवारी के लिए उसने सेना से अनुमति को लेकर पत्राचार किया था। हालांकि सेना से उसे अनुमति नहीं मिली थी। ED ने जो सद्दाम हुसैन के माध्यम से सेना को किए गए जो है पत्राचार की जो है कॉपी को सबूत के लिए एकत्रित किया है। सद्दाम ने जो ED को बताया है कि फर्जी डीड बनाने में उसे अफसर अली उर्फ जो है अफसू ने सहयोग किया। वही मूल दस्तावेज उपलब्ध कराने से लेकर फर्जी डीड बनवाने तक में बड़गाई अंचल का तत्कालीन जो है राजस्व उप निरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद व अन्य शामिल थे। सड़क हादसा, सड़क पार कर रही महिला को मारी टक्कर, मौत। जमशेदपुर के एमजीएम थाना अंतर्गत एनएच तैंतीस पर पलासबनी के पास गुरुवार सुबह एक अज्ञात वाहन ने सड़क पार कर रही अधेड़ महिला को अपनी चपेट में ले लिया। टक्कर इतनी जोरदार थी कि महिला सड़क पर दूर जा गिरी। घटना को अंजाम देने के बाद वाहन मौके से फरार हो गया। इधर घटना की जानकारी स्थानीय लोगों ने पुलिस को दी। सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और जांच में जुट गई। महिला की पहचान पचास वर्षीय बिशोका जो है मार्डी के रूप में की गई है। बिशोका जो है पलाशबनी के श्री गुट्टू गांव की रहने वाली थी। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। नशे के सौदागरों के खिलाफ रांची पुलिस की कार्रवाई, दो किलो अफीम के साथ तस्कर पति पत्नी गिरफ्तार। नशे के सौदागरों के खिलाफ रांची पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने गुप्त सूचना पर कार्रवाई करते हुए दो किलो अफीम के साथ साथ पति पत्नी को गिरफ्तार कर लिया है। रांची जिले के सोनाहातू में वाहन जांच के क्रम में पुलिस ने पति जो है देवीनाथ सिंह मुंडा एवं जो है पत्नी राधिका कुमारी को अफीम के साथ गिरफ्तार कर लिया है। मादक पदार्थ तस्करी पर नकेल, रांची पुलिस ने अवैध अफीम के साथ महिला समेत दो लोगों को किया गिरफ्तार।
पुलिस ग्रामीण क्षेत्र में नशे को रोकने को लेकर लगातार सर्च अभियान चला रही है। इसी के तहत रांची एसएसपी को मिली गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने मोटरसाइकिल से बुंडू से सोनाहातू जा रहे दो लोगों को अवैध अफीम के साथ पकड़ा है। मामले में रांची के वरीय पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा ने अपने कार्यालय में प्रेस वार्ता कर बताया है कि डीएसपी बुंडू के नेतृत्व में गठित छापेमारी दल ने कार्रवाई करते हुए सोनाहातू थाना के गेट के पास वाहन चेकिंग के दौरान बाइक सवार दो व्यक्तियों के पास से दो किलो अवैध अफीम, दो हजार रुपए एवं बिना नंबर का मोटरसाइकिल और मोबाइल बरामद किया है। पुलिस ने बाइक पर सवार देवीनाथ सिंह मुंडा और राधिका कुमारी को गिरफ्तार कर लिया है। बड़ा हादसा टला, पंचर दुकान में लगी आग, एक घंटे में पाया गया काबू। जमशेदपुर के मानगो थाना अंतर्गत जवाहर नगर रोड नंबर चौदह स्थित एक पंचर दुकान पर गुरुवार दोपहर अचानक आग लग गई। आग की लपटों ने धीरे धीरे पूरी दुकान में जो अपनी चपेट में ले लिया। स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना पुलिस और अग्निशमन विभाग को दी। पास ही मौजूद पेट्रोल पंप से अग्निशमन यंत्र की मदद से आग पर काबू पाने के प्रयास में जुट गए। इधर सूचना पाते ही झारखंड अग्निशमन विभाग की एक दमकल मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने के प्रयास में जुट गई। लगभग एक घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। हालांकि पंचर दुकान में रखे टायर और अन्य सामान जलकर खाक हो गए। इस घटना में पचास से साठ हजार रुपए के जो है नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार टायर दुकान बिजली के ट्रांसफार्मर के नीचे बना है। ट्रांसफार्मर से निकली एक चिंगारी से दुकान में आग लग गई। दमकल कर्मियों ने आग बुझाने से पहले बिजली बंद करवाई। हालांकि इस घटना में ट्रांसफार्मर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। रांची जिला प्रशासन ने आपराधिक गतिविधियों में संलिप्त कई लोगों को जिला बदर करने की तैयारी में जिला प्रशासन ने आपराधिक गतिविधियों में शामिल करीब 24 से अधिक लोगों को जिला बदर करने की तैयारी की है। जिला प्रशासन ने इसके लिए कार्रवाई भी शुरू कर दी है। रांची एसएसपी ने रांची डीसी को दागी व्यक्तियों की सूची उपलब्ध करा दी है। इसके आधार पर डीसी ने अपने कोर्ट में कार्रवाई शुरू कर अपराधियों को जिला बदर करने की दिशा में कदम बढ़ा दिया है। वहीं रांची एसएसपी ने जिला बदर के साथ साथ कुछ अपराधियों के थाना हाजिर का भी प्रस्ताव रांची डीसी को भेजा है। जिला प्रशासन इन जो अपराधियों को नोटिस जारी कर अपना पक्ष रखने का मौका दे रहा है। अगर जिला प्रशासन उनके जवाब से संतुष्ट नहीं हुआ तो जिला बदर और थाना हाजिर की कार्रवाई की जाएगी। आर्यों में सरहुल महोत्सव का आयोजन, राज्यपाल ने कहा सरहुल पर्व का मतलब ही है प्रकृति और पेड़ों की पूजा करना। सरहुल पर्व के अवसर पर रांची विश्वविद्यालय के जनजातीय भाषा विभाग में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन शामिल हुए। कार्यक्रम में राज्यपाल के साथ केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, पद्मश्री अशोक भगत, रांची यूनिवर्सिटी के वीसी समेत कई गण्यमान्य शिरकत किए। कार्यक्रम में राज्यपाल का पारंपरिक तरीके से स्वागत किया गया। ढोल नगाड़े के साथ युवक और युवतियों ने राज्य के गवर्नर का स्वागत किया। इसके बाद राज्यपाल ने जो है मंडप में विधि विधान से पूजा अर्चना की। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा कि सरहुल हमें सिखाता है कि प्रकृति की पूजा प्रत्येक दिन करनी चाहिए। वसंत ऋतु में सरहुल पर्व का मतलब है प्रकृति और वृक्षों की पूजा करना। पेड़ों की पूजा, जानवरों की पूजा और जंगल की पूजा हमारे जीवन में है जो कभी समाप्त नहीं होगा।
नरकोपी के मजदूर की कर्नाटक के यूनिवर्सल गैस फैक्ट्री में हादसे में मौत, ठेकेदार ने सौ गांव भेजने से किया इनकार। बेड़ो प्रखंड के नरकोपी थाना क्षेत्र के ग्राम नरकोपी के 26 वर्षीय मजदूर बुदा उरांव की कर्नाटक के यूनिवर्सल गैस फैक्ट्री में हुए हादसे में मौत हो गई। वह नारकोपी के एतवा उरांव का बेटा था। वह हाल ही में कर्नाटक के बेंगलुरु में मजदूरी करने गया था। वहां वह ठेकेदार जोसेफ के अंडर में मजदूरी कर रहा था। बुधवार को काम करने के दौरान छत से गिरकर जो बुदा की मौत हो गई। ठेकेदार ने फोन कर बुदा की मौत की खबर परिजनों को दी। उसकी मौत की खबर सुनते ही परिजनों में चीख पुकार मच गई। गांव में मातम छा गया। परिवार वालों ने ठेकेदार जोसेफ से मृतक बुदा उरांव के शव को गांव नारकोपी लाने की गुहार लगाई, मगर ठेकेदार ने शव को नारकोपी पहुंचाने से इनकार कर दिया। परिजनों ने इसको लेकर प्रशासन से गुहार लगाई है, साथ ही जनप्रतिनिधियों से भी मदद की गुहार लगाई है। सड़क दुर्घटना में महिला की मौत, तीन लोग गंभीर रूप से हुए घायल। बगोदर से डुमरी की ओर जा रहे थे बाइक सवार। बगोदर थाना क्षेत्र के जीटी रोड जो है झरी पुल के समीप बुधवार को सड़क दुर्घटना में बाइक सवार चार व्यक्ति घायल हो गए। घायलों में एक महिला और उसके दो बच्चे सहित एक युवक शामिल हैं। घायलों का प्राथमिक इलाज बगोदर सीएचसी में किया गया। इसमें महिला की स्थिति गंभीर बनी हुई थी। बेहतर इलाज के लिए धनबाद रेफर कर दिया गया है। बताया जाता है कि इलाज के दौरान महिला की मौत हो गई है, जो मृतका का नाम रूपा देवी है। बताया जाता है कि बाइक पर सवार सभी सरिया थाना क्षेत्र के परसिया पंचायत के अलग अलग गांव के रहने वाले हैं। बताया जाता है कि बाइक पर सवार होकर एक युवक के साथ महिला अपने दो बच्चों को लेकर बगोदर से डुमरी की ओर जा रही थी। इस दौरान तेज रफ्तार एक एक्सयूवी कार ने पीछे से बाइक को अपनी चपेट में ले लिया। इससे महिला गंभीर रूप से घायल हो गई थी। बेहतर इलाज के लिए उसे धनबाद रेफर किया गया था। पुलिस ने कार को जब्त कर लिया है। रांची के खेलगांव में 12 से 14 अप्रैल तक ओपन टेनिस चैंपियनशिप का आयोजन। रांची के खेलगांव स्थित टेनिस स्टेडियम में 12 से 14 अप्रैल तक ओपन टेनिस चैंपियनशिप 2024 सीजन टू का आयोजन होगा। 14 अप्रैल तक खेले जाने वाली इस चैंपियनशिप में लड़के लड़कियों के अलावा 55 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के प्लेयर्स भी खेलते दिखेंगे। इस प्रतियोगिता में इवेंट कैटेगरी में लड़के लड़कियों के लिए सिंगल्स में under ten, under twelve, under fourteen, under sixteen, under eighteen और ओपन सिंगल्स मैच होंगे। डबल्स कैटेगरी में under fourteen, under eighteen, open doubles और जो है मिक्स्ड डबल मैच होंगे। जो है वेटरन ओपन सिंगल्स और डबल्स में 35 वर्ष या इससे अधिक जो प्लेयर्स के अलावा 55 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के खिलाड़ी भी खेलते दिखेंगे। जम्मू कश्मीर के उधमपुर कैंप में तैनात धनबाद के प्रज्ञानंद सिंह का निधन, राजकीय सम्मान के साथ हुआ अंतिम संस्कार। जम्मू कश्मीर के उधमपुर कैंप में तैनात रहे जामा डोबा जीतपुर निवासी प्रज्ञानंद सिंह का गुरुवार को पूरे राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया।
जम्मू कश्मीर में ड्यूटी के दौरान आर्मी के जवान प्रज्ञानंद सिंह की मौत ड्यूटी के दौरान जम्मू कश्मीर स्थित जो उदयपुर कैंप में हो गई, जहां गुरुवार को उनका पार्थिव शरीर सेना के जवानों द्वारा सम्मान जो जमाडोबा जीतपुर स्थित आवास लाया गया, जहां परिजन समेत भाजपा प्रत्याशी ढुलू महतो, विधायक राज सिन्हा, भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य रागिनी सिंह सहित बड़ी संख्या में ग्रामीणों तथा क्षेत्रवासियों ने गमगीन माहौल में उनके अंतिम दर्शन कर उन्हें नम आंखों से अंतिम विदाई दी। घटना के बाद से स्वजन सहित मोहल्लेवासियों में मातम छा गया है। हालांकि आर्मी जवान प्रज्ञानंद की मौत के बारे में अभी कुछ भी स्पष्ट नहीं है, जिसके कारण मौत के कारणों के बारे में नहीं पता चला है। पीएलएफआई नक्सली समूह के खिलाफ कार्रवाई में एनआईए ने एक को किया गिरफ्तार। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने झारखंड के खूंटी जिले से विनोद मुंडा उर्फ जो है सुखखवा को गिरफ्तार किया है। आरोपित People's Liberation Front of India PLFI का एक सशस्त्र कैडर है, जो एक अलग नक्सली समूह है। यह झारखंड के चार पीएलएफआई से जुड़े मामलों में वांछित था। एनआईए ने गुरुवार को जारी एक बयान में कहा है कि एनआईए ने बुधवार को जो पीएलएफआई के खिलाफ कार्रवाई की थी। एनआईए के मुताबिक झारखंड और असम राज्य पुलिस बलों के साथ समन्वय में झारखंड और असम के जो है दो दो स्थानों पर कार्रवाई की गई थी। इसमें आरोपित की गिरफ्तारी हुई थी। चैम्बर ऑफ कॉमर्स उप समितियों की बैठक में विभिन्न समस्याओं पर हुई चर्चा। झारखंड चैम्बर ऑफ कॉमर्स की ओर से गठित सभी उप समितियों के चेयरमैन की संयुक्त बैठक गुरुवार को चैम्बर भवन में संपन्न हुई। बैठक में व्यापार उद्योग की वर्तमान में जारी समस्याओं और उनके निराकरण पर चर्चा हुई। चैम्बर अध्यक्ष आदित्य मल्होत्रा और राहुल साबू ने सभी उप समितियों से व्यवसाय जगत की समस्याओं पर पैनी नजर बनाए रखने की अपील की है और कहा है कि आप समिति चेयरमैन जिला चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ भी बैठक करें।
तो ये थी आज की झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह से झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो अभी के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट खबरों के साथ। धन्यवाद।